दोस्तों आज के इस विडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके पास Noise की Smart Watch है और आपने इसको Reset कर दिया है अब आप इसको Reset करने के बाद फिर से कैसे Phone से Connect करेंगे आपने Noise की Smart Watch को इसके लिए आपको क्या करना है यहाँ पे आप Reset कर देंगे जब तो आपके सामने इस type का interface आएगा, आपको अपने phone को ले लेना है, और phone में आपने noise fit नाम का app तो download करी रखा होगा पहले से ही, ठीक है, तो आप simply उसी को open कर लीजेगा, ठीक है, यहाँ पर यह रहा noise fit हम इसको open कर लेते हैं, अब जैसे ही आप इसको open करेंगे, तो आपको simple सा जो है, इस type का interface म in case आपने account इस पर नहीं बनाया है, वैसे आपने अगर watch reset की है, तो आपने account वगरा पहले से ही बना रखाओगा, watch आप यूज़ कर रहा होगे, कुछ आपको problem आई होगी या जो भी है, तो आपने reset की होगी, तो आपका account बना होगा, बट अगर नहीं बना है, तो फिर आपक क्या करना है, आपको simply noise fit app open करेंगे, जब आप तो आप on screen steps को follow करिएगा कुछ, जैसे कि आपको gmail के through login करना होगा, आपना mobile number डाल करके OTP उसमें डालेंगे, verify करना होगा OTP को, उसके बाद आपको इसी type का interface मिल जाएगा, ओके, और वहाँ पर भी आपको simply जो है, क्या करना ह वहाँ पर आपको नीचे की side, आपकी smart watch का नाम दिखा देगा, जैसे यहाँ पर दिखा रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको इस पर click करना है, अब जैसे ही click करेंगे, तो यहाँ पर जो है, आपको smart watch में एक pop-up type से आ जाएगा, यहाँ पर इस type से, pair with this device करके, आपको tick पर click करना है, टिक पर click करेंगे, यह pair हो जाएगा, paired successfully आपको दिखा देगा, आपको start using पर click कर देना है, ठीक है, वैसे नहीं दी click किया हमने, तो थोड़ी देर में automatic यह इस type से open हो जाएगी, और बस इस type से आप अपनी noise की smart watch को reset करने के बाद दुबारा चालू कर सकते हैं, अगर वीडियो से help हुई हो तो वीडियो को कर दीजे, like channel को करनीजे, subscribe and bell icon को press ऐसे ही और भी videos देखने के लिए